हेलो दोस्तों, गुड मॉर्निंग, सुप्रभात, कैसे हैं आप सब? आज की क्लास में हमारा टॉपिक रहेगा नमस्ते योजना, जो केंद्र सरकार द्वारा चलाई जा रही योजना है, जो आपके यूपीएससी या पीसीएस किसी भी एग्जाम के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण है। 2022 में जितनी भी योजनाएं चलाई गई थी वो सारी की सारी योजनाएं आपको अच्छे से याद होनी चाहिए, क्योंकि 2023 में जो एग्जाम आपके आ रहे हैं उनमें ये योजनाएं हैं, इनसे संबंधित क्वेश्चन आपसे पूछे जा सकते हैं। तो आज की क्लास में हम कौन सी योजना को कंप्लीट करेंगे? नमस्ते योजना। नमस्ते योजना, इसका क्या अर्थ है? नमस्ते का यानी national action for mechanised sanitation ecosystem. इसका हिंदी में क्या अर्थ हो जाएगा? मशीनीकृत स्वच्छता पारिस्थितिकी तंत्र के लिए राष्ट्रीय कार्यवाही। यानी जो मेला ढोने वाले या फिर जो आप आपने देखा होगा सीवरेज वगैरह में सफाई करने वाले कर, कर्मचारी हैं, उनके लिए ये योजनाएं चलाई जा रही है, क्योंकि बहुत बार ये देखा गया है कि जब वो सीवरेज वगैरह की सफाई कर रहे होते हैं तो उस दौरान उनकी मृत्यु भी हो जाती है, या फिर जब वो इस तरह की सफाई का कार्य कर रहे होते हैं तो वो गंदे पानी के संपर्क में आने से बहुत सारी बीमारियों के शिकार हो जाते हैं और वो उनकी मृत्यु हो जाती है। तो इसीलिए उनके रख रखाव के लिए, उनकी सुरक्षा को देखते हुए ये योजना नमस्ते योजना केंद्र सरकार के द्वारा चलाई जा रही है। इसकी शुरुआत हुई है 17 अगस्त 2022 को। केंद्र सरकार के कौन से मंत्रालय के द्वारा ये चलाई जा रही है? तो दो मंत्रालय इसमें शामिल है। एक तो है सामाजिक न्याय एवं अधिकारिता मंत्रालय। कौन सा हो जाएगा? सामाजिक न्याय एवं अधिकारिता मंत्रालय और आवासन एवं शहरी कार्य मंत्रालय की ये संयुक्त पहल है नमस्ते योजना। वर्तमान चरण में 500 शहर शामिल है, जिसमें अमृत शहरों को भी शामिल किया गया है। वर्तमान में 500 शहरों में ये योजना लागू की गई है और जिसमें से अमृत शहर भी इसमें शामिल है। कौन से मंत्रालय के द्वारा ये योजना शुरू की गई है, आप इसको अच्छे से याद कर लें, क्योंकि आपसे पूछा जा सकता है कि नमस्ते योजना कौन से मंत्रालय के द्वारा चलाई जा रही है, तो ये हो जाएगा सामाजिक न्याय एवं अधिकारिता मंत्रालय और आवासन एवं शहरी कार्य मंत्रालय की ये संयुक्त पहल है। इसमें अमृत शहरों को शामिल किया गया है। और कब चलाई गई थी? 17 अगस्त 2022 को इसकी शुरुआत हो चुकी है। इसका पूरा नाम आप देख लीजिए, मशीनीकृत स्वच्छता पारिस्थितिकी तंत्र के लिए राष्ट्रीय कार्यवाही। यानी जो स्वच्छता का कार्यक्रम है वो मानव को जब हम सीवरेज वगैरह में अंदर जाके जब सफाई करते हैं तो इससे क्या होता है, वो बहुत सारी बीमारियों के शिकार हो जाते हैं या उनकी अंदर ही मृत्यु हो जाती है। तो उन सफाई को किसके द्वारा करवाया जाए? मशीनों के द्वारा। इसीलिए इसका नाम इस तरह रखा गया है कि मशीनीकृत स्वच्छता पारिस्थितिकी तंत्र के लिए राष्ट्रीय कार्यवाही।
चलिए आगे देखते हैं। राष्ट्रीय सफाई कर्मचारी आयोग एनसीएसके के अनुसार देश के 20 राज्यों एवं केंद्र शासित प्रदेशों में वर्ष उन्नीस सौ तिरानवे से लेकर 6 नवंबर 2019 तक नालों एवं सेप्टिक टैंकों की सफाई के दौरान आठ सौ बयासी व्यक्तियों की मृत्यु हुई है। ये आपके लिए मेंस के लिए भी बहुत ही महत्वपूर्ण है। ये आप उस मेंस के क्वेश्चन में भी आप इसको लिख सकते हो। राष्ट्रीय सफाई कर्मचारी आयोग के अनुसार देश के 20 राज्यों एवं केंद्र शासित प्रदेशों में वर्ष उन्नीस सौ तिरानवे से लेकर 2019 तक की ये रिपोर्ट है। आठ सौ बयासी व्यक्तियों की मृत्यु नालों एवं सेप्टिक टैंकों की सफाई के दौरान हो चुकी है। किसी व्यक्ति या एजेंसी द्वारा नालों एवं सेप्टिक टैंकों की जोखिमपूर्ण सफाई में किसी भी व्यक्ति का नियोजन दंडनीय माना गया है और इसका प्रावधान कब किया गया था? हाथ से मैला उठाने वाले कर्मचारियों के नियोजन का प्रतिषेध और उनका पुनर्वास अधिनियम कब आया था? 2013 में। 2013 में हाथ से मैला उठाने वाले कर्मियों के नियोजन का नियोजन का प्रतिषेध और उनका पुनर्वास अधिनियम 2013 जो 6 दिसंबर 2013 से प्रभावी है, जिसमें यह प्रावधान है कि किसी व्यक्ति या एजेंसी द्वारा नालों एवं सेप्टिक टैंकों की जोखिमपूर्ण सफाई में किसी भी व्यक्ति का नियोजन दंडनीय है। अगर किसी भी एजेंसी या व्यक्ति के द्वारा ऐसा किया जाता है तो इसमें अधिकतम पाँच वर्ष तक का कारावास या फिर पाँच लाख रुपए तक का जुर्माना या दोनों हो सकते हैं। किसी एजेंसी या किसी व्यक्ति के द्वारा किसी भी ऐसे व्यक्ति को का इस काम में रखा जाता है, इस जोखिमपूर्ण भरे काम के लिए अगर किसी भी सेप्टिक टैंक या नालों की इस तरह की सफाई करवाई जाती है तो इससे उसको पाँच साल तक की सज़ा या पाँच लाख रुपए तक का जुर्माना। लेकिन अभी तक भी इस समस्या का हल नहीं हो पाया। आज भी आप देखते हैं कि बहुत सारी ऐसी जगह हैं जहाँ पे सेप्टिक टैंकों की सफाई या नालों की सफाई जहाँ पे बहुत ही जोखिमपूर्ण है, जहाँ पर व्यक्ति की मृत्यु भी हो सकती है, वहाँ पे व्यक्तियों के द्वारा ही, ऐसे कर्मचारियों के द्वारा ही ये काम करवाया जाता है। तो इसको अभी भी ठीक होने में बहुत टाइम लगेगा। अब आगे देख लेते हैं, नमस्ते योजना जो शुरू की गई है उसका उद्देश्य क्या है। पहला देखिए, भारत में स्वच्छता कार्य के कारण किसी की मौत ना होना। इसका उद्देश्य है कि भारत में स्वच्छता कार्य करते हुए किसी भी व्यक्ति की मौत नहीं होनी चाहिए। इसी उद्देश्य के लिए नमस्ते योजना को लाया गया है। अगला है स्वच्छता संबंधी सभी कार्य कुशल श्रमिकों के द्वारा संपादित किया जाना।
कई बार क्या होता है कि जो ऐसे कार्य हैं वो उन व्यक्तियों के द्वारा ये करवा लिए जाते हैं जो वो इस कार्य को करने में कुशल नहीं होते हैं, उनको जानकारी नहीं होती है और उन्हें सेप्टिक टैंकों में सफाई के लिए उनसे सफाई कार्य करवाया जाता है, जिससे उनकी वहाँ पे मृत्यु हो जाती है। तो स्वच्छता संबंधी सभी कार्य कुशल श्रमिकों द्वारा संपादित किया जाना चाहिए। तीसरा है, सभी सीवर एवं सेप्टिक टैंक कर्मचारियों की पहुंच वैकल्पिक आजीविका तक होनी चाहिए। अगला है, किसी भी सफाई कर्मचारी का सीधे मल के संपर्क में ना आना। इस योजना का उद्देश्य क्या है कि कोई भी जो सफाई कर्मचारी है वो सीधे मल के संपर्क में ना आए, यानी अपने हाथ से मल की सफाई ना करे, इसके लिए मशीनों आदि का प्रयोग होना चाहिए। दूसरा है, स्वच्छता कर्मचारियों को स्वयं सहायता समूह में एकत्रित करना और उन्हें स्वच्छता उद्यम चलाने का अधिकार प्रदान प्रदान करना। तो ये इसके उद्देश्य हो जाएंगे किसके, नमस्ते योजना के। तो चारों उद्देश्य आपको अच्छे से याद होने चाहिए, प्री के लिए भी और मेंस के लिए भी, दोनों के लिए। तो एक बार फिर से देख लीजिए, भारत में स्वच्छता कार्य के कारण किसी की मौत ना हो, हो पाए, ये इसका उद्देश्य है। दूसरा, स्वच्छता संबंधी सभी कार्य कुशल श्रमिकों के द्वारा संपादित किया जाना, यानी जो भी मशीनें वगैरह प्रयोग की जा रही है इसमें उनको कुशल श्रमिकों को, कुशल श्रमिकों के द्वारा ही ये कार्य करवाना चाहिए। दूसरा है, सभी सीवर एवं सेप्टिक टैंक कर्मचारियों की पहुंच वैकल्पिक आजीविका तक होना चाहिए, यानी उनकी एक जो है वैकल्पिक जो है आजीविका भी होनी चाहिए जिससे वो अपना गुजारा अच्छे ढंग से कर सके। किसी भी सफाई कर्मचारी का सीधे मल के संपर्क में न होना। और अगला है, स्वच्छता कर्मचारियों को स्वयं सहायता समूह में एकत्रित करना और उन्हें स्वच्छता उद्यम चलाने का अधिकार प्रदान करना। आगे देख लीजिए, राज्य सरकार द्वारा राज्य नमस्ते निदेशक के रूप में एक उपयुक्त अधिकारी का चयन किया जाएगा जो राज्य नमस्ते प्रबंधन इकाई का प्रमुख होगा। यानी जो राज्यों में अलग अलग राज्यों में अलग अलग क्या होंगे, एक उपयुक्त अधिकारी होंगे राज्य नमस्ते निदेशक के रूप में जो राज्य नमस्ते प्रबंधन इकाई के प्रमुख होंगे। शहर स्तर पर शहर नमस्ते निगरानी इकाई में शहर के नमस्ते मॉडल अधिकारी होंगे जिन्हें संबंधित यूएलबी द्वारा नामित किया जाएगा। शहरों के लिए अलग से होंगे, राज्य स्तर पर अलग होंगे, राज्य स्तर पर एक उपयुक्त अधिकारी होगा और शहरी स्तर पर क्या होगा, शहर नमस्ते निगरानी इकाई में शहर के नमस्ते मॉडल अधिकारी होंगे जिन्हें यूएलबी के द्वारा नामित किया जाएगा। राष्ट्रीय सफाई कर्मचारी वित्तीय विकास निगम नमस्ते योजना हेतु कार्यान्वयन कार्यान्वयन हेतु यानी राष्ट्रीय सफाई कर्मचारी वित्तीय विकास निगम नमस्ते योजना के कार्यान्वयन हेतु कौन सा निगम है? राष्ट्रीय सफाई कर्मचारी वित्तीय विकास निगम। आप ये याद रखेंगे अच्छे अच्छे से, यानी नमस्ते योजना के कार्यान्वयन के लिए कौन सा निगम हो जाएगा? नमस्ते योजना के कार्यान्वयन के लिए राष्ट्रीय सफाई कर्मचारी वित्तीय विकास निगम। ये आपसे परीक्षा में पूछा जा सकता है, मोस्ट इंपॉर्टेंट है कि नमस्ते योजना जो है उसके कार्यान्वयन के लिए कौन सा निगम है? तो राष्ट्रीय सफाई कर्मचारी वित्तीय विकास निगम। तो नमस्ते योजना आपके आगामी एग्जाम के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण हो जाती है। इससे क्वेश्चन आपके प्री के एग्जाम में भी बन सकते हैं और मेंस के एग्जाम में भी बन सकते हैं, तो आप इसको अच्छे से याद कर लीजिए। तो आज की क्लास में हमारा ये टॉपिक यहीं पे समाप्त होता है। नेक्स्ट क्लास में नए टॉपिक के साथ फिर मिलेंगे, तब तक के लिए नमस्कार।